हेलो फ्रेंड, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दोस्तों, बहुत सारे लोगों को अभी तक भी ठीक ढंग से ये नहीं पता है कि आंकड़े की जड़ वाला उपाय किस तरीके से करना है और उसकी विधि क्या होती है। जिन पति पत्नी को संतान का सुख नहीं होता है, शादी के पाँच, छः, दस, बारह साल हो चुके हैं, उन लोगों के लिए आंकड़े की जड़ का उपाय बहुत ही कारगर साबित हो रहा है। बार बार पूज्य पंडित जी की कथा में भी यही सारे पत्र आते रहते हैं। तो आज मैं आपको इसकी पूरी विधि बताऊंगी और किस तरीके से करना है और ऐसे ही करने से किस तरीके से लाभ मिलता है। सबसे पहले करना ये है कि जो स्त्री है जिसे संतान नहीं हो रही है, उसका पीरियड आया हो और पीरियड के सातवें दिन ये वाला उपाय करना है। ध्यान रहे, पीरियड के सातवें दिन ही करना है। अब करना ये है कि जब पीरियड का सातवां दिन हो तब पति और पत्नी दोनों मिलकर आंकड़े की जड़ लेके आए, दोनों को ही जाना है, आंकड़े की जड़ लेके आना है। उसके बाद में उस जड़ को लेकर भगवान शिव जी के मंदिर पहुंच जाना है। भगवान शिव जी के मंदिर में जाकर एक लोटा जल चढ़ाना है। उसके बाद वो जो जड़ है उसे 21 बार भगवान शिव जी पर से वारना है। ध्यान रहे, 21 बार वारना है भगवान शिव जी की शिवलिंग पर से। उसके बाद पति पत्नी दोनों को प्रार्थना करनी है, भगवान तुमरुका जी का नाम लेना है, तुमरुका महादेव का नाम लेना है। उसके बाद में वो जो जड़ है उसे लाल कपड़े में बांधकर जिस तरीके से आपको कंफर्टेबल हो उस तरीके से आप अपनी कमर में वो वाला धागा बांध लीजिए उस जड़ सहित। ध्यान रहे, उसे लाल कपड़े में बांधना है। और उसके बाद एक बार फिर से बांधते समय तुमरुका महादेव जी का नाम लेना है। बांधने के बाद थोड़ी देर बैठकर भगवान शिव जी से अपनी मनोकामना बोलनी है कि हमें संतान का सुख मिल जाए। ये दोनों पति पत्नी को ये प्रार्थना करनी है। उसके बाद में बस अपने घर आ जाना है। जो भी आपकी समस्या है, आपको सुख नहीं मिल रहा है, इतनी कृपा होती है भगवान तुमरुका महादेव की कि अगली बार से पीरियड ना ही आता है। तो दोस्तों, जिसे भी ये प्रॉब्लम हो वो करके ज़रूर देखें, भगवान तुमरुका जी पर भरोसा रखें, आपका काम सिद्ध होगा। Thank you friend. Shri शिवाय नमस्तुभ्यम।